What's up guys, welcome back to another video. पिछली वीडियो में मैंने बताया था आपको हिडन स्टेयर बनाना काफ़ी इजी तरीके से बताया था। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन में भी दे दूंगा, तो वहाँ जाकर उसको चेकआउट कर सकते हो। तो काफ़ी मस्त वीडियो, काफ़ी ईजी तरीके से मैंने हिडन स्टेयर बनाना बताया था और step by step बताया था, तो वहाँ जाके आप चेकआउट कर सकते हो। आज के वीडियो में मैं बनाने वाला हूँ ELEVATOR और ऑटोमेटिक डोर। दोनों काफ़ी मस्त चीज़ें हैं और काफ़ी ईजी तरीके से बताई गई है। तो चलिए चलते हैं कि कैसे बनता है ELEVATOR और ऑटोमेटिक डोर। तो गाइस मैंने यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म बना लिया है। ELEVATOR वैसे तो घर में बन बनता है, बिल्डिंग में बनता है, लेकिन मैंने यहाँ पे बाहर ही बनाना सही समझा, क्योंकि यार यहाँ पे मेरे पास घर नहीं है तो मैं यहाँ पे बाहर ही बनाऊँगा। तो यहाँ पे मैंने एक मोटी सी दीवार बनानी है दो लेयर की, और ऊपर तक काफ़ी ऊपर तक बना ली है। तो अभी हमको क्या करना है, दो नीचे तक गड्ढे खोदने हैं, मतलब दो ब्लॉक नीचे तक गड्ढे खोदने हैं और उसके बाद में redstone डस्ट लेनी और नीचे की तरफ बिछा देनी है, ठीक है। अब आपको क्या लेना है, ऑब्जर्वर लेना है और ये जो रेड बिंदी है इसकी रेड डॉट है वो ऊपर की तरफ होना चाहिए और उसके पास में लगा देना है ब्लॉक, ठीक है। उसके ऊपर लगा देना है एक प्रेशर प्लेट, वो भी वुड की होनी चाहिए। अब आपको देखना है प्रेशर प्लेट पर जाके कि वो रेड लाइट जल रही है या नहीं। अगर जल रही है तो प्रॉपरली काम कर रहा है, अगर नहीं जल रही है तो उसको वापस से सही लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब उसके ऊपर एक और ऑब्जर्वर लगा देंगे, उसके पे जो रेड डॉट है, रेड लाइट है, वो ऊपर की तरफ होनी चाहिए, ठीक है। वो जो साइड में तीर का निशान दिख रहा है वो ऊपर की तरफ होना चाहिए। अब लेना है आपको पिस्टन, पिस्टन स्टिकी पिस्टन लेना है और उसको ऊपर की तरफ लगाना है। मैं यहाँ पे क्रिएटिव में हो तो उड़ सकता हूँ, तो आप उस सर्वाइवल में बना सकते हो, ठीक है। वो ग्रीन वाला पार्ट ऊपर होना चाहिए और उसके ऊपर लगा देना है दो स्लाइम ब्लॉक। तो अब आना है दीवार के पास में और वहाँ पे लगाना है दो स्लाइम ब्लॉक और लगा देने हैं। Then उसके बाद में क्या करना है, आपको जो स्टिकी पिस्टन है उसको उल्टा लगाना है। जैसे पहले सीधा लगाया था, इस बार लगाना है ग्रीन पार्ट नीचे की तरफ होना चाहिए, ठीक है। अब आपको ऑब्जर्वर लेना है एक और, और उसको इस तरीके से जमाना है जैसे मैं जमा रहा हूँ, लगा रहा हूँ, मैंने गलत लगा दिया। तो उसमें जो एक मुँह मुँह दिखाई देगा, जैसे दो आँखें हैं ऐसे दिखाई देगा, वो वाला पार्ट ऊपर की तरफ होना चाहिए। ये देखो, ये दिखाई दे रहा है, ये वाला पार्ट ऊपर की तरफ होना चाहिए तो प्रॉपरली काम करेगा। अब आपको लेना है स्लैब को, स्लैब कोई भी ले सकते हो, वो उसको दीवार के पास में लगा देने हैं, जस्ट प्रेशर प्लेट के पास में, ठीक है। अब जो वॉल बनाई थी उसमें से हमें कुछ ब्लॉक हटाने पड़ेंगे। वो जो हमने लगाया था स्लाइम ब्लॉक और ऑब्जर्वर, उसके बिल्कुल लाइन में ही हमको ऑब्सीडियन लगाना है ऊपर तक, जहाँ से वॉल स्टार्ट है वहाँ तक लगाना है, जहाँ जहाँ तक आप ELEVATOR बनाना चाहते हो वहाँ तक लगाना है और एक ब्लॉक ऊपर तक लगाना है, ठीक है। तो उसके बाद में हमको वापस से वुड ब्लॉक लेना है और दो ब्लॉक ऊपर तक लगाने हैं, किसके ऊपर, ऑब्सीडियन के ऊपर, और इस इन ब्लॉक के ऊपर वापस ऑब्सीडियन का एक ब्लॉक और लगा देंगे।
काफ़ी इजी तरीके से लग गया है। अब ऑब्सिडियन के साइड में एक और वुड ब्लॉक लगा देंगे। देन उसके बाद में हमको एक ट्रैप डोर लगाना है जो कि ऑब्सिडियन के ऊपर लगेगा, ऊपर की मतलब साइड में लगेगा। और अब क्या करना है, redstone डस्ट को ऊपर की तरफ बिछा देना है, मतलब दोनों ब्लॉक के ऊपर बिछा देना है। अब साइड में हमको और ये ब्लॉक लगाना पड़ेगा, लेकिन मैं यहाँ पे उड़ रहा हूँ तो यहाँ पे नहीं लगा सकता, यहाँ पे क्राउच होके लगाना पड़ेगा। तो मैं इसमें साइड में होके ब्लॉक लगा देता हूँ और उन दो ब्लॉक लगाए उनको वापस तोड़ देता हूँ ताकि वो इधर ब्लॉक लग चुका है, ठीक है। तो ये काफ़ी इजी तरीके से हो गया, इतना काम हमारा कंप्लीट हो गया। अब हमको बटन लेना है और जो जो लकड़ी का ब्लॉक लगाया था उसके नीचे की तरफ लगा देना है और इसको दबा के देख लेते हैं प्रॉपरली काम कर रहा है। ट्रैप डोर ऊपर की तरफ हो गया, ठीक है। अब ये काम करना चालू हो गया, मतलब इतना काम हो गया। अब हमारा काम ख़त्म है। बस हमको क्या करना है, ये इस टाइप से दिखाई देगा ELEVATOR. काफ़ी इजी तरीके से हमने बना दिया है और अब ये चलने वाला है। तो गाइज़ यहाँ पे प्रेशर प्लेट पर आपको जाना है और ये प्रॉपरली ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे बैठा नहीं हूँ क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये ऐसे काम करेगा, ठीक है। अब आपको ऊपर की तरफ जाना है और जो बटन लगाया था ना उसको प्रेस करना है और यह प्रॉपरली नीचे आ जाएगा आराम से। तो यह प्रॉपरली काम भी कर रहा है। तो अब हम चलते हैं सेकंड चीज़ पे, तो हम बनाने वाले हैं ऑटोमेटिक डोर। तो काफ़ी इजी तरीके से ELEVATOR बना दिया है हमने और अब हम बनाने वाले हैं ऑटोमेटिक डोर जो काफ़ी इजी है ये भी। तो हमको टू बाई थ्री का एक गड्ढा खोदना है, नीचे तक दो ब्लॉक नीचे तक खोदना है, ठीक है। अब आपको एक इसमें एक प्लस टाइप का निशान बनाना पड़ेगा। तो साइड में हमको दो दो गड्ढे खोदने पड़ेंगे, मतलब दो दो ब्लॉक हटाने पड़ेंगे और एक ब्लॉक और हटाना पड़ेगा। तो अभी आपको यहाँ पे प्लस टाइप का दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, redstone डस्ट लेनी और जो नीचे गड्ढे खोदे थे उनके अंदर बिछा देना है redstone डस्ट को, ठीक है। जैसे मैं बिछा रहा हूँ वैसे वैसे आपको step by step बिछा देना है। दोनों तरफ मैंने redstone डस्ट बिछा दी है। अब आपको क्या करना है, टॉर्च लेना है, redstone टॉर्च, तो उसको दोनों तरफ लगा देंगे। अब उसके बाद में क्या करना है, हमको लेना है पिस्टन, स्टिकी पिस्टन। वो स्टिकी पिस्टन को टॉर्च के आगे की तरफ लगा देंगे। जैसे मैं लगा रहा हूँ वैसे आपको लगा देना है। अब हमको दोनों तरफ तीन तीन पिस्टन लगाने पड़ेंगे। जैसे मैं लगाता जाता हूँ step by step वैसे आप लगा देना, ताकि वो अगर आप इसको स्किप करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे आपको लगाने हैं तो ये प्रॉपरली काम करेगा, वरना अगर एक भी स्टेप छूटा तो ये प्रॉपरली काम नहीं करेगा, ठीक है। अब जैसे मैंने स्टिकी पिस्टन लगा दिए हैं, तीन तीन दोनों तरफ लगा देने हैं। अब आप जितना बड़ा बनाना चाहो उतना बड़ा बना सकते हो, लेकिन तीन ही इनफ होता है, ठीक है। मैंने लगा दिए और ये आगे की तरफ भी धकेल दिए इनको। अब आपको उस जो गड्ढा किया था उनको ब्लॉक कर देना है, मतलब वापस वापस सही कर देना है, उस पर ब्लॉक लगा के उसको बंद कर देना। अब दोनों तरफ हमको प्रेशर प्लेट लगा देनी है, दो दो, अगर एक भी लगाओ तो भी चलेगा, लेकिन दो दो लगा देंगे तो सही रहेगा, दोनों दरवाजे खुले आराम से खुलेंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, उस चीज़ को कवर कर देना है, जो हमने पिस्टन वगैरह लगाए थे, मशीनें वगैरह लगाई थी, उन सबको कवर कर देना ताकि ये दिखाई नहीं दे और अच्छा भी लगेगा डोर। तो इसको हम कवर कर देते हैं फटाफट से, ठीक है। हमने मैंने कवर कर दिया है। अब आपको दरवाज़ा बनाना है, वो कोई सा भी कलर का बना सकते हो, कोई भी कलर का ब्लॉक ले लो, वो आराम वो वर्क करेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ऑरेंज लिया है, यहाँ पे काफ़ी मस्त लग रहा है। तो ये सारा काम पूरा कंप्लीट हो चुका और दरवाज़ा प्रॉपरली लग रहा है। अब मैं यहाँ पे प्रेशर प्लेट पे जाऊँगा और ये दरवाज़ा अपने आप खुल जाएगा, ऑटोमेटिक दरवाज़ा है ये, तो ये ऑटोमेटिकली खुल जाएगा और बंद भी हो जाएगा। तो इस दोनों चीज़ कैसी लगी आपको कमेंट में ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो हमको फटाफट से वन के सब्सक्राइबर करने हैं, तो जल्दी से जल्दी लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।